हाय ब्यूटीफुल सोल, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी बहुत अच्छे हैं, खुश हैं, पॉजिटिव हैं, सबसे इम्पोर्टेंट बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं। आज की ये वीडियो मैनिफेस्टेशन के ऊपर होने वाली है कि आप जो मैनिफेस्टेशन कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं, आपकी wish आपको मिलने वाली है या नहीं। अगर आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं तो कौन-कौन से साइंस हैं जो मिलते हैं आपको universe की तरफ से, सारा कुछ जानने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा डेली वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। इन वीडियो को प्यारा सा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और जानते हैं कि आप जो प्रोसेस कर रहे हो सही ढंग से कर रहे हो या नहीं। अगर सही ढंग से कर रहे हो तो उसके क्या संकेत हैं एंड आपको आपकी wish कब तक मिलेगी। आप जिस तरीके से अपने एफर्ट्स लगा रहे हैं, अपनी मैनिफेस्टेशन को पूरी कर रहे हैं उसके बिहाफ पर। तो वीडियो को शुरू करते हैं लेके परमात्मा का नाम। जब भी आप कोई भी मैनिफेस्टेशन कर रहे हो, किसी भी चीज़ के लिए कर रहे हो, तो क्या संकेत है कि आपकी चीज़ें आपको मिलने वाली हैं बहुत जल्द। अगर आप सोते हुए ड्रीम्स में अपनी wish को देखते हैं कि मेरी wish मुझे मिल चुकी है, तो बहुत खुश होने की ज़रूरत है क्योंकि ये सपना बिल्कुल सच होने वाला है। थोड़ा सा डिटेल में बताना चाहूँगी कि आपको ये सपने किस तरह से आते हैं। जैसे आप कोई ड्रीम जॉब मैनिफेस्ट कर रहे हैं, उसके लिए कोई टेक्निक कर रहे हैं और आप सोते हैं तो आपके सपने में आप देखते हैं, अगर वो गवर्नमेंट जॉब है तो इस तरह से आप देखते हैं कि आप जिस wish के लिए ये मैनिफेस्टेशन डन कर रहे हैं वो wish पूरी हो चुकी है, यानी आप जो भी जॉब करना चाहते थे वो जॉब मिल गई है एंड उसमें जो भी पार्टिकुलर वर्दी दी जाती है उस वर्दी को आपने पहन रखा है एंड आपके साथ बहुत सारे और भी लोग हैं जिन्होंने बिल्कुल आप ही के रंग की, आप ही की जैसी वर्दी पहनी हुई है। सारे लोग सेम हैं, आप सभी एक साथ एक ही जैसे काम कर रहे हैं, बहुत एंजॉय कर रहे हैं, आपको बहुत अच्छा लग रहा है एंड जो जो प्रोसेस होते हैं उसमें वो सारी प्रोसेस कर रहे हैं आप और आपकी आँख खुलती है तो आपको कुछ देर तक ऐसा फील होता है कि आप उस सपने में ही जी रहे हैं, यानी वो सपना सच है। अगर ऐसा होता है तो आप अपने wish के बहुत ज़्यादा करीब हैं, बहुत जल्द आप अपने wish को रिसीव करने वाले हैं। सेम इसी तरह अगर आप अपना मैरिज मैनिफेस्ट कर रहे हैं या मनी मैनिफेस्ट कर रहे हैं, हेल्थ मैनिफेस्ट कर रहे हैं, तो आपको भी सेम ऐसे ही ड्रीम आते हैं कि आप बहुत ही हेल्दी इंसान हैं, या फिर मैरिज के लिए कर रहे हैं तो आपकी शादी हो गई है, बहुत सारे लोग आपके घर आए हैं, शादी में जो जो प्रोसेस होती हैं वो सारी चीज़ें आपके साथ हो रही हैं। या फिर अगर आप मनी मैनिफेस्ट करना चाह रहे थे तो आपकी लाइफ में इतने सारे पैसे आ रहे हैं, आप जिधर हाथ बढ़ा रहे हैं उधर से आपके पास पैसे आ रहे हैं। तो अगर ये सारी चीज़ें आपके सपने में आ रही हैं और आपने सेम चीज़ें मैनिफेस्ट की थी, तो आप समझ लीजिए कि आप अपने wish के बहुत ज़्यादा करीब हैं, आपकी wish मैनिफेस्ट हो चुकी है, बस कुछ टाइम और बाकी है एंड आप अपनी चीज़ों को रिसीव कर पाएंगे। सपने देखने के बाद एक चीज़ और होता है जो मैंने पहले भी बताया कि आपकी आँख जब खुलेगी, आप नींद से जब जागोगे तो आपको सेम फीलिंग रहेगी कि आप अभी अपने सपने में ही हैं, आपको आपकी चीज़ें मिल चुकी हैं। और जब नींद खुलेगी तो आपको लगेगा कि अरे ये क्या, नहीं वो जो मैं देख रहा था या देख रही थी वो सच है। या फिर आपके फेस पे स्माइल रहेगी। कुछ देर तक अगर ये चीज़ें हो रही हैं तो आपके wish मैनिफेस्ट हो चुके गाइस, बहुत जल्द आप अपने wish को रिसीव करने वाले हैं। तो जब भी ऐसे सपने आए, उठने के साथ साथ आप universe को thank you बोलना बिल्कुल मत भूलिएगा। जैसे ही आँख खुले आप तीन बार universe को thank you thank you thank you universe ज़रूर से बोलिएगा। बात कर ले अगर दूसरे साइन की, तो जब भी आपकी wish मैनिफेस्ट हो चुकी होती है या आप अपने मैनिफेस्टेशन को बिल्कुल प्रॉपर ढंग से कर रहे हैं, सही तरीके से कर रहे हैं, आप जो भी टेक्निक कर रहे हैं आपको समझ नहीं आ रहा है कि आप सही तरीके से कर रहे हैं या नहीं, किससे पूछें कि ये सही तरीका है या गलती कर रहे हैं, तो आपको कुछ साइन मिलते हैं जिससे आपको पता चल जाएगा कि आप जो भी कर रहे हैं बिल्कुल सही कर रहे हैं या फिर आपने अपने मैनिफेस्टेशन डन कर लिया है। तो अगर ये चीज़ें दिखती हैं तो आप समझ लीजिए कि आपने जो भी किया है वो मैनिफेस्ट हो चुका है, बस आपके पास आने ही वाला है। तो वो चीज़ें हैं एंजल नंबर। आप कहीं भी देखोगे तो आपको लगातार दिन में कम से कम पाँच से छः बार, सात बार एक ही एंजल नंबर दिखेगा। अगर वन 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 दिख रहा है तो पूरा दिन आपको वन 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 दिखेगा। टू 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 दिख रहा है तो पूरा दिन आपको टू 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 दिखेगा। ऐसे ही कोई भी एंजल नंबर, मिरर नंबर दिख रहा है आपको, एक ही जैसा नंबर, सेम नंबर दिन भर दिन भर हर जगह, चाहे आप टीवी देख रहे हैं चाहे फ़ोन में कोई वीडियो देख रहे हैं, उसका व्यूज़ का जो नंबर होगा वो हो सकता है triple one, triple two, triple three, कुछ भी हो सकता है, कोई भी एंजल नंबर हो सकता है। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सा नंबर दिख रहा है।
या फिर वीडियो को जब आप लाइक करते हैं तो आपके लाइक करने से अचानक से वो number double seven double five double one मतलब ऐसे अगर मिरर नंबर बन जाता है तो आप समझ लीजिए कि आपकी wish बहुत जल्दी मैनिफेस्ट होने वाली है या फिर मैनिफेस्ट हो चुकी है, या फिर अगर आप प्रोसेस कर रहे हैं तो एकदम अच्छे ढंग से कर रहे हैं। कोई डाउट नहीं है कि आपकी चीज़ें गलत डायरेक्शन में जा रही हैं या आप नेगेटिव हो रहे हो। नेगेटिव होने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि ये सारे साइन मिलने का मतलब ही होता है कि आप जो कर रहे हो, जैसे कर रहे हो, बिल्कुल परफेक्ट कर रहे हो। एंड अभी कुछ दिनों की ही बात है, मेरे कमेंट्स में मैंने देखा था कि एक कमेंट्स ऐसा था कि मैम मैं मैंने कोई वीडियो देखी एंड जैसे ही मैंने लाइक किया तो उसका नंबर चेंज होके थ्री सिक्स नाइन हो गया। तो मुझे मुझे खुद देख के अच्छा लगा। एंड आप समझ लीजिए कि जब आपके साथ ये चीज़ें हुई तो थ्री सिक्स नाइन ब्रह्मांड का सबसे पावरफुल नंबर है, इसे ब्रह्मांड की चाबी कहा जाता है। अगर आपको ये नंबर बार बार दिख रहा है तब तो आप समझ लीजिए कि आपकी wish तो मैनिफेस्ट हो ही गई है, या फिर आप जो चीज़ें कर रहे हो बेहतर ढंग से कर ही रहे हो, बट उसके साथ साथ जो चीज़ें आप नहीं कर रहे हो और वो चीज़ें आपको चाहिए तो वो सारी चीज़ें भी आपकी लाइफ में अट्रैक्ट होके आ रही हैं। बस पूरी पॉजिटिविटी के साथ थोड़ा सा वेट कर लीजिए, आपको आपकी चीज़ें हज़ार गुना ज़्यादा होके मिलने वाली हैं। वही बात कर ले कि अगर आप किसी जर्नी का हिस्सा हैं, अगर ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं, तो उसके लिए इस नंबर का मीनिंग अलग होता है। अगर आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं और आपको बार बार हर जगह दिख रहा है थ्री सिक्स नाइन, तो उसका पार्टिकुलर मीनिंग आपके लिए होता है और वो मैं इस वीडियो में नहीं बता सकती। बट इतना कहूँगी कि जब भी ये नंबर दिखे ना, universe को थैंक यू करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आपकी लाइफ में बहुत सारी अमेजिंग चीज़ें आ रही हैं जिसकी आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी और अब आपको वो सारी चीज़ें मिलने वाली हैं। तो दिल से बोले कि thank you, thank you, thank you universe, और अपनी wish को रिसीव कीजिए। एंड अगर आप लोग मेरी वीडियो को देखते हैं, पसंद करते हैं, तो देखने के बाद प्लीज़ शेयर किया कीजिए। मुझे अच्छा लगता है अगर आप लोग शेयर करते हैं और काफ़ी लोगों के पास मेरी वीडियो जाती है, ज़्यादा व्यूज़ आता है तो मैं भी मोटिवेट होती हूँ नेक्स्ट वीडियो के लिए, क्योंकि जब तक मुझे भी ये फीलिंग नहीं आएगी कि मेरे व्यूवर्स को, मेरे सब्सक्राइबर को, मेरी सोल फैमिली को मेरी बनाई हुई वीडियो पसंद आ रही है, तब तक मैं भी कैसे बना पाऊँगी। अपने मन से तो बनाती हूँ, बट आप लोग शेयर करते हो तो उससे मुझे ज़्यादा खुशी मिलती है कि हाँ, आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आ रही है। इसलिए हार्मली रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए। एंड अगर आप चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके लौटिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिएगा एंड प्यारा सा कमेंट कीजिएगा।
और हाँ, इस चैनल पे आपको बहुत सारी वीडियो मिलती है लॉ ऑफ अट्रैक्शन से रिलेटेड, जैसे mantras, angel number meaning, feather number meaning, butterfly meaning, या फिर मोटिवेशनल वीडियो, मेडिटेशन वाली वीडियो, हर वीडियो आपको मिलती है, तो जाके चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। एंड अगर ये सारी वीडियो आप देखते हैं और बताई गई चीज़ों को फॉलो करते हैं तो आपकी लाइफ चेंज होने में बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी खुश रहिए, पॉजिटिव रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुद से बहुत सारा प्यार कीजिए। God bless you and thanks for watching. Thank you, thank you, thank you universe.